बिलनी, जो आँख के ऊपर एक फुंसी हो जाती है, बिलनी जिसको कहते हैं, उसके लिए बहुत ही अच्छा उपाय लिखा हुआ है, घरेलू उपाय, बहुत ही बेहतरीन उपाय है दोस्तों। देखो यहाँ पर लिखा हुआ, पलकों का रक्त दूषित होकर पलकों में या पलकों किनारे पर लगभग मूंग के आकार के लाल रंग की कभी कभार खुजली और जलन देने वाली जो फुंसी होती है उसे बिलनी कहते हैं। आयुर्वेद के अनुसार इसको अंजन नामिका और आधुनिक वैद्यकीय शास्त्र के अनुसार इसको Stye कहते हैं। उपचार दोस्तों क्या है, बिलनी के उपचार दो प्रकार के होते हैं। एक, जब बिलनी अपक्व होते हुए, जब मवाद न बनी हो तो कोई गर, कपड़ा गर्म कर उस बिलनी पर सेके, कई बार इससे वह बैठ जाती है, सूख जाती है। या लहसुन जलाकर उसका कोयला लगाएं, लहसुन जला ले, उसमें थोड़ा सा आप तेल मिला ले तो कोयला जैसे काजल लगाते हैं उसी प्रकार से लगा ले। काली मिर्च घिसकर उसका लेप बिलनी पर लगाएं तो इससे ठीक हो जाती है जब मवाद न बनी हो। अगर मवाद बन गई है, पकने की स्थिति पर है, तो यहाँ पर उपचार लिखा है, कुछ बिलनी मवाद बनने के बाद अपने आप फूटती हैं, ना फूटने पर सुई थोड़ी गर्म करके उस स्थान पर लगाएं और बाद में हल्के हाथ से दबाकर पूरा मवाद निकाल दें। अगर बार बार बिलनी की समस्या होती है तो आपको आरोग्यवर्धिनी वटी, यहाँ पर रस लिखा हुआ है, रस भी ले सकते हैं, वटी भी ले लें आप, वटी ले लें ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आरोग्यवर्धिनी वटी दो दो गोलियाँ सुबह, दोपहर और रात में लें। तो आप दो दो गोलियां सुबह और रात को ले सकते हैं, सुबह शाम ले हल्के गुनगुने पानी से। तो जो बार बार बिलनी निकलने की समस्या होती है धीरे धीरे इससे बंद हो जाएगी, क्योंकि ये खून को साफ करती है। आरोग्यवर्धिनी इसीलिए नाम इसका, क्योंकि ये आरोग्य प्रदान करती है दोस्तों। बहुत सारी बीमारियों में ये काम करती है, बहुत सारी समस्याओं में आरोग्यवर्धिनी वटी का प्रयोग किया जाता है। आयुर्वेद की एक बहुत ही ऑलराउंडर औषधि है जो बहुत सारी समस्याओं में बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों। तो सिर्फ इसी को ले आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा अगर लगातार ये समस्या आपको आती रहती है।